देश में बढ़ती मॉब लॉंचिंग धार्मिक इस्तलों पर हमले की वारदा ते जैसी घटनाएं बढ़ती ही जा रही है जिसके चलते अचलपूर परतवारा जुलवा शहर के मुस्लिम समाज दुआरा रष्टपती एवं प्रदान मंदरी को उप विभागिये अधिकारी के माध्यम से निवेदन दिया गया इस निवेदन में मुस्लिम समाज की ओर से मांग की गई है कि देश में बढ़ती मॉब लिंचिंग की घटनाएं और धार्मिक इस्तलों पर होने वाले हमले मंदिरों में तोड़ फोड़ की घटनाएं देश के लिए उचित नहीं है इन घटनाओं के कारण पूरे वीश भर में हमारे देश की बदनामी हो रही है जारकन के तबरेज अंसारी को भीड द्वारा मार दिये जाने से उसके परिवार पर दुखो का पहाट तूड़ गया यही नहीं तो इस घटना के चलते सामानने नागरिक भी अब सहम गए है वही दिली के एक मंदिर पर आसामजिक ततुव द्वारा तोड़ फोड की गई धार्मिक इस्तलों को निशाना बनाया जा रहा है किसी भी धार्मिक इस्तल को अपरादियों द्वारा आसानी से निश बनाया जा रहा है माब लिंचिंग और तोड़ फोड की घटनाओं को रोकने अपरादियों के लिए मकोका जैसे कानून के तहत कारवाई की जाए तथा देश में इस घटनाओं को रोकने है तो कड़ा कानून बनाया जाए इस परकार की मांग को लेकर अचलपूर उपिभा अगे अधिकारी के माध्यम से प्रधानमंती और राष्टपती को निविदन दिया गया कोई अगर पत्राव करता है तो उसके उपर मोका या टाडा ऐसे बड़े-बड़े कोई कानून लगाए जाए जिससे ये लोग ऐसी कोई हिम्मत न कर सके और इस कानून को बनाने है तू विदायक सांसदों ने भी कानून बनाने की पहल करनी चाहिए इस परकार की मांग भी निविदन में मुख रूप से दर्शाई गई थी रोड या थे एक्षृ का कोई नुकसान पहुंचाया जाया है हम अमारी पुराण शरीık की आयत है लग टीनों थे आयत आयत खुले थे हल्फाज में यह बयान किया गया है कि भाही तुमको आपको आपका kin मुबारक हो हमको हमारा दिन मुबारक हो किसी के भी प्रात्ना में किसी के भी नमाज में किसी के भी पिरेयर में कोई दखल अंदाजी नहीं करेगा ये हिंदुस्तान एक सेकुलर मुल्क है इसमें हर इंसान को अपने अपने तरीके से अपने अपने भगवान को पूछने की प शाम नबिल, सामाजिक कारे करता मुहम्मद शब्बीर, मोहिन चावान, फिरोज कान, इर्शाद एहमद, मुहम्मद अजरुद्दीन, मुहम्मद साजित, साइद, हजारों मुस्लिम बंदू उपस्तित थे। विस्चेन न्यूस के लिए अचलपूर से मुहम्मद अजरुद्दीन